नमस्ते आप देख रहे हैं दी ललन टॉप मैं हूँ शनाली भूशन कुमार देश की लीडिंग म्यूजिक कम प्रोडक्शन कंपणी टीर सीरीज के मानेजिंग डिरेक्टर है साल 2008 में मीटू मुवमिन्ट के दौरान भूशन कुमार पर यौन शोशन के आरोप लगे थे जिसे भूशन ने नकार दिया था न्यूज 18 में छपी खबर के मताबिक अब एक बार फिर भूशन कुमार पर यौन शोशन और रेप करने के आरोप लगे हैं इस बार मामला कानूनी हो गया और भूशन कुमार के खिलाफ मुंबई के डियन नगर पुलिस स्टेशन में एक 30 वर्षिय महिला के साथ रेप का मामला दर्चकरा आ गया है पीडित महिला ने पुलिस से अपनी पहचान गुप्त रखने की गुजारिश के साथ-साथ भूशन के खिलाफ रिपोर्ट दच करवाई है महिला का अज़ाम है कि भूशन काम देने के बहाने लंबे वक्त से उनके साथ दुशकर्म कर रहे थे पुलिस सूत्र ने एनाई से बातचीत में कहा टी सीरीज के मानेजिंग डिरेक्टर भूशन कुमार के खिलाफ आईपीसी की धारा 376 के तहट एक 30 वर्षिय महिला को अपनी कमपनी में काम का जहासा देकर वलादकार करने का मामला मुंबई के डी एन नगर पुलिस स्टेशन में दर्च कराया है आला कि अभी तक कोई गिरुफतारी नहीं हुई है महिला का आरोब है कि उनके साथ 2017 से लेकर 2020 तक भूशन कुमार ने कई बार अलग-अलग जगाओं पर बलातकार किया महिला के मताबिक भूशन उनका बलातकार करने के बाद उन्हें धमकी भी देते थे पुलिस मामले को दर्च कर तेजी से जाच कर रही है और जल्द ही भूशन का बयान रिकॉर्ड करेगी फिलाल भूशन मुंबई से बाहर है 2018 में ट्विटर पर एक अनॉनमस अकाउंट से एक अभिनेतरी ने बताया था कि भूशन कुमार ने उन्हें फिल्म से निकलवा दिया था क्योंकि उन्होंने भूशन के साथ संबंध बनाने से इंकार कर दिया था महिला के मताबिक भूशन ने उन्हें तीन फिल्मों का आपफर दिया था भूशन ने उनसे कहा था कि उनकी अंदर बहुत पोटेंशल है और अगर वो work and pleasure को समझती है तो उनके वर्सुवा वाले farmhouse पर आ जाए महिला के मताबिक भूशन उन्हें अगला superstar बनाने की बात कहते थे इस tweet के viral होने के बाद भूशन कुमार ने सफाई में कहा था कि tweet में लिखी गई बात और उन पर लगा me too का आरोप एक दम बेबुनयाद है और सिर्फ उनकी छवी को धूमिल करने की साज़िश के तहप ऐसा किया जा रहा है अब एक बार फिर भूशन आरोपों के खेरों में है लेकिन अब तक उनकी ओर से कोई भी बयान सामने नहीं आया है यह स्टोरी दी ललन टॉप में इंटर्णशिप कर रहे हैं शुभम ने आपके लिए लिखी है आप देख रहे हैं दी ललन टॉप शुक्रिया